आज मैं बनाने जा रही हूँ Misal Pav की Recipe. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे एंड तक देखिए। ये हमारे Recipe के Ingredients है, तो चलिए हमारी Recipe स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे दो टेबलस्पून Oil डाला है। ऑयल गर्म होने के बाद इसमें मैंने एक कटा हुआ प्याज डाला है। उसके बाद मैंने यहाँ पे आधा चम्मच हींग डाला है। उसके बाद दो टेबलस्पून जिंजर और ग्रीन चिल्ली पेस्ट डाला है। अब इसमें मैंने एक चम्मच धना पाउडर डाला है। अब एक चम्मच जीरा पाउडर डाला है। अब मैंने इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब मैंने इसमें दो चम्मच Garam masala डाला है। अब मैंने इसमें चना और कटा हुआ आलू डाला है। मैंने ये चने पहले से ही भिगो के रखे थे। अब मैंने इसमें वन टेबलस्पून नमक डाला है। अब हम इसमें दो कप पानी ऐड कर लेंगे। अब हम इस पर ढक्कन रख के करीबन दस से बीस मिनट तक धीमी आंच पे पकाएंगे। बीस मिनट बाद हम ढक्कन खोल लेंगे। अब हम इसमें कटा हुआ टमाटर ऐड कर लेंगे। हम सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए चना अच्छी तरह से पक गया है। अब हमारी Misal Pav के लिए लगने वाली करी तैयार हो गई है। अब हम इसे थोड़ा सा एक बाउल में निकाल लेंगे। उसके बाद हम इस पर थोड़ा सा Farsan डालेंगे। अब हम इसमें फिर से थोड़ा सा करी डालेंगे, यानी कि रस्सा डालेंगे। अब इसके ऊपर हम कटा हुआ प्याज और कटा हुआ टमाटर डालेंगे। अब हम इस पे ऊपर से थोड़ा सा धनिया डाल देंगे। अब हमारी Misal रेडी हो गई है। अब हमारी Misal रेडी हो गई है। मेरे पास Pav अवेलेबल नहीं था, इसलिए मैंने ब्रेड का यूज़ किया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।